Hello friends, welcome to Sharan classes. आज है 22 अगस्त 2020 और आज इस वीडियो में हम top 10 most important current affairs के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आगे आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फिर चलिए क्वेश्चंस को शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शहर विश्व में प्राइम ग्लोबल सिटीज़ इंडेक्स 2020 में शीर्ष स्थान पर है? आंसर है ऑप्शन सी मनीला। मनीला शहर विश्व में प्राइम ग्लोबल सिटीज़ इंडेक्स 2020 में टॉप रैंकिंग पर है। हम यहाँ बात कर रहे हैं मनीला की, तो मनीला फिलीपींस की राजधानी है। फिलीपींस को आप वर्ल्ड मैप के लोकेशन में देख सकते हैं कि फिलीपींस की लोकेशन क्या है वर्ल्ड मैप में। और हम यहाँ बात कर रहे हैं फिलीपींस की, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि फिलीपींस की कैपिटल है मनीला, फिलीपींस की करेंसी है फिलीपीन पेसो और यहाँ के प्रेसिडेंट हैं Rodrigo Duterte. Second question, Ashwini Kumar Shukla किस BANK के मुख्य जोखिम अधिकारी नियुक्त किए गए हैं? आंसर है option D, Central Bank of India. Ashwini Kumar Shukla को सेंट्रल BANK ऑफ इंडिया के मुख्य जोखिम अधिकारी सीआरओ के रूप में नियुक्त किया गया है। उनके पास बैंकिंग सेक्टर में 35 से भी अधिक साल का अनुभव है। इससे पहले वे भारतीय स्टेट BANK के जोखिम प्रबंधन विभाग के महाप्रबंधक के रूप में काम कर रहे थे। जिन्हें आप तस्वीर में देख रहे हैं, यही हैं अश्विनी कुमार शुक्ला, जिनको कि सेंट्रल BANK ऑफ इंडिया के मुख्य जोखिम अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश की महिला क्रिकेटर लॉरा मार्श ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने का ऐलान किया है? आंसर है option A England. Laura Marsh एक महिला क्रिकेटर हैं जो कि इंग्लैंड देश से संबंधित है। इन्होंने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने का ऐलान कर दिया है। इन्होंने 2019 के अंत में ही अपने अंतर्राष्ट्रीय करियर से अलविदा कह दिया था, लेकिन अब इन्होंने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने का ऐलान किया है। जिन्हें आप तस्वीर में देख रहे हैं, यही है लॉरा मार्श। और यहाँ हम बात कर रहे हैं इंग्लैंड की, तो आप वर्ल्ड मैप में इंग्लैंड को देख सकते हैं, इंग्लैंड की लोकेशन को देख सकते हैं। इंग्लैंड यूनाइटेड किंगडम का ही पार्ट है। इंग्लैंड की कैपिटल है लंदन और इंग्लैंड की करेंसी है pound sterling. Next question, Google ने हाल ही में भारत में रोजगार आवेदन हेतु कौन सा ऐप लॉन्च किया है?
आंसर है बी कोरमो जॉब्स। गूगल ने भारत में रोजगार आवेदन हेतु कोरमो जॉब्स नाम का एक ऐप लॉन्च किया है। इसके जरिए लोग ऑनलाइन जॉब सर्च कर सकेंगे। कोरोना वायरस के कारण देश में लाखों लोग अपनी नौकरी खो चुके हैं और बेरोजगार हो गए हैं। लोगों को रोजगार खत्म हो गया है, तो इन्हीं लोगों को रोजगार देने के लिए गूगल ने कोरमो जॉब्स नामक एक ऐप को लॉन्च किया है। और हम यहाँ बात कर रहे हैं गूगल की, तो गूगल की स्थापना 4 सितंबर 1998 में हुई थी। इसके फाउंडर हैं लैरी पेज और सर्गी ब्रिन। गूगल का हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया यूनाइटेड स्टेट्स में और गूगल के सीईओ हैं सुंदर पिचाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, हर वर्ष अंतर्राष्ट्रीय वरिष्ठ नागरिक दिवस कब मनाया जाता है? आंसर है ऑप्शन ए 21 अगस्त को। 21 अगस्त को विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय वरिष्ठ नागरिक दिवस यानी इंटरनेशनल सीनियर सिटीजन्स डे के रूप में मनाया जाता है। इस दिवस की शुरुआत सबसे पहले अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति रोनाल्ड रीगन ने 1988 में मनाने का फैसला किया था। उसके बाद 1990 में यूएनओ ने यानी 1990 में यूएनओ के द्वारा फैसला किया गया कि 21 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय वरिष्ठ नागरिक दिवस यानी इंटरनेशनल सीनियर सिटीजन्स डे के रूप में मनाया जाएगा। अगला सवाल, स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अनुसार इनमें से कौन सा शहर शीर्ष स्थान पर है? आंसर है ऑप्शन डी इंदौर। इंदौर स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 में एक नंबर पे है। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 अभी फ़िलहाल जारी किया गया, जिसकी रिपोर्ट के मुताबिक इंदौर भारत का सबसे स्वच्छ शहर बना है। इंदौर इसके पहले भी तीन साल से शीर्ष स्थान पर ही था और यह लगातार चौथा साल है जिसमें इंदौर फिर से नंबर वन रैंकिंग पर है। इंदौर मध्य प्रदेश में स्थित एक शहर है। किस देश ने अपनी स्थानीय रूप से निर्मित बैलिस्टिक मिसाइल शहीद कासिम सुलेमानी प्रदर्शित की है? आंसर है ऑप्शन डी ईरान। ईरान ने सतह से सतह पर मार करने वाली यानी surface to surface ballistic missile का प्रदर्शन किया है। इसकी रेंज है 1400 किलोमीटर और इसी बैलिस्टिक मिसाइल का नाम शाहिद कासिम सुलेमानी रखा गया है। जिन्हें आप तस्वीर में देख रहे हैं ये हैं कासिम सुलेमान, जो कि ईरान के कुद्स फोर्स के प्रमुख थे और अभी कुछ समय पहले अमेरिका द्वारा किए गए हमले में ये मारे गए। अब आप ईरान के लोकेशन को वर्ल्ड मैप में देख सकते हैं। ईरान की राजधानी है तेहरान, ईरान की करेंसी है रियाल और ईरान के प्रेसिडेंट है हसन रूहानी। अगला सवाल, स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 में राजधानियों की श्रेणी में किस राजधानी को पहला स्थान प्राप्त हुआ है?
आंसर है सी, दिल्ली। स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 में राजधानियों की श्रेणी में दिल्ली को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। यहाँ बात हो रही है दिल्ली की, तो आप मैप में दिल्ली को देख सकते हैं। दिल्ली की राजधानी है नई दिल्ली। दिल्ली के चीफ मिनिस्टर हैं अरविंद केजरीवाल और दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं अनिल बैजल। नाइन्थ क्वेश्चन, अगले सप्ताह से रूस ने कितने लोगों पर कोरोना वैक्सीन के ट्रायल की घोषणा की है? आंसर है ऑप्शन ए, चालीस हजार लोग। अगले सप्ताह से रसिया ने चालीस हजार लोगों पर कोरोना वैक्सीन के ट्रायल की घोषणा की है। यहाँ बात हो रही है रसिया की, तो आप वर्ल्ड मैप में रसिया को देख सकते हैं। रसिया की कैपिटल है मॉस्को। रसिया के प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन और रसिया के प्राइम मिनिस्टर हैं मिखाइल मिशुस्तिन। आज के वीडियो का आखिरी सवाल, किस देश के राष्ट्रपति इब्राहिम बाउबकर कीता ने सैन्य विद्रोह के बाद इस्तीफा दे दिया है? आंसर है ऑप्शन सी, माली। माली के राष्ट्रपति इब्राहिम बाउबकर कीता ने सैन्य विद्रोह के बाद इस्तीफा दे दिया है। आप जिन्हें तस्वीर में देख रहे हैं यही हैं इब्राहिम बाउबकर कीता, इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। सैन्य विद्रोह यहाँ पर ज़्यादा हो गया था, जिसके बाद इन्हें इस्तीफा देना पड़ा। आप मैप में माली को देख सकते हैं। माली की राजधानी है बमाको और माली में वर्तमान में ना कोई राष्ट्रपति है और ना ही कोई प्राइम मिनिस्टर, क्योंकि अभी वहाँ सारा सीट खाली है, क्योंकि वहाँ सैन्य विद्रोह फैला है। जैसे ही कोई नए राष्ट्रपति या फिर प्राइम मिनिस्टर बनते हैं तो आपको ज़रूर अपडेट किया जाएगा। आज के top 10 most important current affairs के क्वेश्चंस हमने इस वीडियो में कवर कर लिया है। अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तब तक के लिए bye and thank you for watching this video.
Yeah.